ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਕੀਤੇ ਜਾਦੂ ਯਾਦ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵੰਗ ਕੋਲੋਂ ਫੜੀ ਵੀ ਨੀ ਕੱਸ ਕੇ ਟੋਟੇ ਸਾਂਭ ਰੱਖੇ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਕੱਚ ਦੇ। ਹਾਂ ਕਿ ਦਿਲ ਯਾਦਾਂ ਰੱਖਦਾ ਏ।
हाय एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी यहाँ पे ठीक हूँ। तो जी आज का सीन आपको देख के पता ही चल गया होगा कि है आज है Sunday की Best morning. तो जी हम लोग निकल चुके हैं।
ओ ये रोड क्या मस्त है।
तो आप देख सकते हैं अच्छा सुंदर व्यू आज का यहाँ का। तो जहाँ हम लोग आए हैं यहाँ पे और वहाँ का इस प्लेस का नाम है दमन दीव। और यहाँ पे बीच और बहुत सारी जगह ऐसी है घूमने की, तो यहाँ पे बहुत मज़ा आता है। तो फ़िलहाल मॉर्निंग में हम लोग एकदम मॉर्निंग में आए, लेकिन ऐसा कोई प्लान नहीं था हमारा यहाँ पे आने का, लेकिन सडनली बस मॉर्निंग में उठे और हम लोग ने मतलब रात को प्लान बनाया था कि कहीं जाएंगे। हाँ, फ़िलहाल तो जाने का प्लान तो हमारा था बंगलो पे हमारा, कि वहाँ जाएंगे और मस्त मॉर्निंग एंजॉय करेंगे ठंडी की सुबह। तो फिर हम लोग वहाँ तक पहुँचे, फिर हमको आइडिया आया कि चलो वहाँ नहीं, हम लोग दमन चलते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ का व्यू बहुत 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 ज़बरदस्त है और समुंदर के किनारे एकदम शांत मॉर्निंग का टाइम। और मैं आ गई थी अपने बच्चों को लेके मॉर्निंग में यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं। और ये है मेरा बड़ा बेटा और हस्बैंड थे घर पे, क्योंकि वो सो रहे थे तो उनको मतलब रात को पता था, लेकिन इतना पूरा पता नहीं था कि कब लोग हम हम लोग कहाँ जाने वाले हैं। फिर उनके लिए भी सरप्राइज़ था और ये हमले हमारे लिए भी सरप्राइज़ था मॉर्निंग में कि कहीं जा। और वैसे भी हम लोग को कहीं मतलब जाना चाहिए, अपने बच्चों के साथ में टाइम निकालना चाहिए। इस तरह से आप भी अगर घर का काम और हर चीज़ों से मतलब बहुत बोरिंग हो गए हो तो ऐसे कहीं बाहर जाना चाहिए। और Sunday जैसे सोने में जितना मज़ा आता है सर्दियों की, सर्दियों में जितना सोने में सुबह मज़ा आता है उतना ही जग उठ के मतलब जग के कहीं बाहर घूमने में उतना ही डबल मज़ा आता है, उससे भी ज़्यादा मज़ा आता होगा। गाइस तो आप मेरे कहने पे एक बार आप ज़रूर करके देखिए। Sunday पे Sunday को जल्दी उठिए और अपनी फैमिली के साथ में कहीं बाहर जाइए मॉर्निंग में। बहुत इवनिंग का तक मज़ा ही है, लेकिन मॉर्निंग का मज़ा कुछ अलग है और ये भी ख़ास सर्दियों में। तो सर्दियों में आपको बहुत मज़ा आएगा, तो आप सर्दियों को इस तरह से भी इंजॉय कर सकते हैं। तो हमने तो काफ़ी इंजॉय किया यहाँ पे, बहुत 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 मज़ा आया हम लोग को। और ये आप देख सकते हैं यहाँ का लुक बहुत अच्छा था और सब बहुत सारे जन थे जो अपने Sunday को एकदम ग्रेसफुल बना रहे थे।
गाइस अभी हम दमन में हैं और आपको मैं यहाँ का व्यू दिखाता हूँ। हाँ मुझे ट्राई दो। ये देखो गाइस यहाँ पे इतना अच्छा व्यू है यार। हम सुबह सुबह आए हैं और यहाँ पे ऐसा फील भी नहीं हो रहा है कि हम सुबह सुबह आए हैं। मम्मी भी यहाँ पे, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि अभी यहाँ पे नौ बज रही है गाइस, नाइन क्लॉक हो रही है।
तो गाइज़ आपने देखा, मेरे छोटे बेटे ने बताया जिस तरह से बहुत मज़ा आया हम लोग को सबको। और आप भी अपनी फैमिली के साथ में, ख़ास तौर पे लेडीज़ की बात कर रही हूँ मैं, अपने बच्चों को लेके निकलिए, अपनी बिज़ी लाइफ से अपने बच्चों को और अपनी फैमिली को थोड़ा टाइम दीजिए और आप हाँ, बहुत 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 मज़ा आएगा आपको। और अभी हम लोग खेलने लगे थे फुटबॉल, तो ये भी गाड़ी में था, वो भी मैंने एक्सरसाइज के लिए लिया था, तो ये हमारे मेरे बच्चों के काम आ गया खेलने के लिए। और लास्ट में तो मुझे भी ऐसा लगा कि मुझे भी खेलना चाहिए, तो housewife को मैं स्पेशल यही बोल रही हूँ कि अपने बच्चों के लिए टाइम निकालिए, अपने लिए टाइम निकालिए, जी के देखिए ये पल जिनने जिन जो हमारे हमारे बहुत पीछे छूट चुके हैं। ये सब हमने कुछ ज़माने पहले खेला होगा इस तरीके से, तो हमें अपनी लाइफ को इस तरह से इंजॉय करना चाहिए। तो हम लोग को सबको लगनी थी भूख और अब हमने मैगी ऑर्डर की थी और अब हम कर रहे हैं हमारा मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट जो है यहीं पे दमन में। और ब्रेकफास्ट होने के बाद में हम लोग शूट कर रहे हैं कुछ सीन वगैरह और इन्जॉय कर रहे हैं। तो मैं कह रही थी आपको कि हम लोग अभी रिटर्न हो चुके हैं, हम लोग वापस जा रहे हैं अभी, क्योंकि अभी बज चुके थे टेन, तो हम लोग को हम लोग रिटर्न जा रहे थे। तो गाइज़ प्लीज़ फ्रेंड्स और housewife ख़ास तौर पे अपने बच्चों को लेके निकलिए और इन्जॉय कीजिए अपनी लाइफ, अपने बच्चों के साथ में खेलिए। ये पल दोबारा नहीं आएंगे, ये टाइम चला जाएगा तो दोबारा लौट के नहीं आएगा। तो मैंने भी इस ये Sunday से आ, सोचा है कि नेक्स्ट Sunday भी मैं कुछ ऐसे ही कहीं पे रोड ट्रिप पे निकलूँगी अपने बच्चों को लेके और बस ऐसे ही इंजॉय करेंगे। और जी आ गए हम हमारे घर पे और ये हो गई हमारी बेसिक सी हाँ जो नॉर्मल लाइफ है उसमें आ गए हैं। और उसमें हमें बनाने लगी थी टमाटर की चटनी, सॉरी इमली की चटनी। तो इमली की चटनी के लिए मैंने इमली पहले ही बॉईल कर ली थी, कर दी थी एक दिन पहले ही। और उसी में मैं अभी डालने लगी हूँ धनिया पाउडर और रेड चिल्ली पाउडर और जिंजर पाउडर और मैंने नमक और ब्लैक सॉल्ट और सॉल्ट पाउडर मैंने ऐड करके बना लिया था। अब मैं खाना बनाने लगी हूँ जो है बटर चिकन, जो एकदम सिंपल बेसिक सी रेसिपी मैंने बनाई है। चिकन को मैरिनेशन करके रखा था और उसे फ्राई कर लिया और बेसिक से हमारे प्याज और टमाटर और सारे मसाले ऐड कर दिए और मैंने अभी चिकन को स्मोक दे दिया था ताकि चिकन काफ़ी ग्रेसफुल हमारा अच्छा बन सके। और ग्रेवी मेरी तैयार हो गई थी, इसमें मैंने जो चिकन फ्राई किया था वो ऐड कर दिया था। इस तरह से मैंने बनाया था बटर चिकन। और ये है हमारा लंच आज का, तो रोटी और राइस और बटर चिकन की सब्जी। तो इस तरीके से था आज मेरा Sunday. और मैं नाइट को ही पहले ही प्लान कर लेती हूँ कि मुझे किस तरह से क्या प्रिपेयर करना है। तो मैंने रात को ही चने और ये आलू को मैं शाम को बॉईल कर ली थी मैंने, और ये बना ली थी मैंने इमली की चटनी। और ये आलू को मैंने अलग से निकाल के इसे मैश कर लूँगी क्योंकि मुझे बनानी है हाँ रगड़ा वाली पानी पूड़ी। तो इसे मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसमें मैं नमक डाल दूँगी, बाकी मैंने कोई मसाले नहीं ऐड किए। और ये हमारी पानी पूड़ी तैयार हो रही है। तो मैंने पहले रगड़ा मसाला डाला और फिर मैंने इमली चटनी और ग्रीन चटनी।
तो ये जी।
और आज था हमारा Sunday स्पेशल ब्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और Housewife और मम्मा से, मम्मा लोग से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप भी अपने Sunday को और अपने बच्चों को, बच्चे के साथ में इस तरह से बाहर निकलिए और अपनी लाइफ को एंजॉय कीजिए, अपने काम से ब्रेक लीजिए और आप भी खुल के जिए इस तरह से, अपने बच्चों को टाइम दीजिए इस तरह से। और मेरी रिक्वेस्ट है कि आप एक बार ज़रूर निकल के देखिए, अपने बच्चों के साथ में बहुत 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 मज़ा आएगा और अपने बचपन के दिन याद आ जाएंगे। तो कैसा लगा मेरा वीडियो, लाइक और सब्सक्राइब कर देना। अभी तक लाइक नहीं किए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ कर देना और फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी भेज देना। तो bye guys, thank you for watching.